जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे साल 2023 में कुल कितने ग्रहण लगेंगे, इसमें से कितने सूर्य ग्रहण होंगे और कितने चंद्र ग्रहण। साथ ही साथ आप जानेंगे कि ये ग्रहण भारत में दिखाई देंगे या नहीं और भारत के अलावा और किन-किन देशों में ये ग्रहण देखे जा सकेंगे। इसके अलावा ये ग्रहण किस तारीख और किस समय दिखाई देंगे, इसकी भी पूरी डिटेल बताऊंगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel world best magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, बहुत जल्द साल 2023 आने वाला है। अब आप ये भी जानना चाहते होंगे कि साल 2023 में कितने सूर्य ग्रहण लगेंगे और कितने चंद्र ग्रहण। तो आपको बता दें कि साल 2023 में कुल चार ग्रहण लगेंगे, जिनमें से दो सूर्य ग्रहण और दो चंद्र ग्रहण होंगे। आपको बता दें कि हिंदू धर्म में ग्रहण का विशेष महत्व होता है। वैज्ञानिक दृष्टि से देखें तो ग्रहण एक खगोलीय घटना है, लेकिन ज्योतिष के नज़रिए से इसका विशेष महत्व होता है। जबकि ज्योतिष के नज़रिए से ग्रहण की घटना व्यक्ति के जीवन पर विशेष प्रभाव डालती है, खासकर गर्भवती महिलाओं पर। ज्योतिष मान्यताओं के अनुसार ग्रहण को अशुभ माना गया है। ग्रहण के समय निकलने वाली किरणें और तरंगें बहुत ही नुकसान पहुंचाती हैं, इसीलिए ग्रहण के दौरान सभी लोगों को सावधानी बरतनी चाहिए। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं साल 2023 में लगने वाले सूर्य ग्रहण के बारे में। तो साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण 20 अप्रैल 2023 दिन गुरुवार को लगेगा, जो कि एक पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा। इसमें चंद्रमा सूर्य को पूरी तरह से ढक लेगा। और बात करें इसके समय की, तो इस सूर्य ग्रहण की शुरुआत 20 अप्रैल को सुबह सात बजकर पाँच मिनट पर हो जाएगी और इस सूर्य ग्रहण की समाप्ति दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर होगी। लेकिन ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। ये सूर्य ग्रहण पूर्वी दक्षिणी एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर और अंटार्कटिका में देखा जा सकेगा। क्योंकि ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसीलिए इसका सूतक काल भी भारत में मान्य नहीं होगा। चलिए अब बात करते हैं साल 2023 के दूसरे और अंतिम सूर्य ग्रहण के बारे में, जो कि 14 अक्टूबर 2023 दिन शनिवार को लगेगा, जो कि एक वलयाकार सूर्य ग्रहण होगा।
वलयाकार सूर्य ग्रहण उस घटना को कहते हैं जब चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा करते हुए सामान्य की तुलना में उससे दूर हो जाता है। इस दौरान चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच होता है, लेकिन इस स्थिति में चंद्रमा के बाहरी किनारे पर सूर्य काफ़ी चमकदार रूप से एक रिंग की तरह यानी एक अंगूठी की तरह नजर आएगा। इसी घटना को ही वलयाकार सूर्य ग्रहण कहते हैं। और बात करें इस सूर्य ग्रहण के समय की, तो ये सूर्य ग्रहण 14 अक्टूबर की रात को आठ बजकर चौंतीस मिनट पर लगेगा और इस सूर्य ग्रहण की समाप्ति 15 अक्टूबर की प्रातःकाल दो बजकर पच्चीस मिनट पर हो जाएगी। आपको बता दें कि यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। ये सूर्य ग्रहण सिर्फ अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर और अंटार्कटिका में दिखाई देगा। क्योंकि ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसीलिए इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल भी भारत में मान्य नहीं होगा। लेकिन जिन देशों में इस सूर्य ग्रहण को देखा जा सकेगा, वहां पर इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल ग्रहण शुरू होने के 12 घंटे पहले ही शुरू हो जाएगा। चलिए अब बात करते हैं साल 2023 में लगने वाले दो चंद्र ग्रहण के बारे में, जिसमें से पहला चंद्र ग्रहण 5 मई 2023 दिन शुक्रवार को लगेगा। ये वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को लगने जा रहा है। ये एक उपछाया चंद्र ग्रहण होगा जो भारत में भी दिखाई देगा। ये ग्रहण भारत में उपछाया चंद्र ग्रहण के रूप में देखा जा सकेगा। उपछाया चंद्र ग्रहण में चंद्रमा थोड़ा सा मटमैला सा नजर आता है, इसीलिए इसे चंद्रमालिन ग्रहण भी कहा जाता है। और बात करें इस चंद्र ग्रहण के समय की, तो इस चंद्र ग्रहण का उपछाया में पहले स्पर्श का प्रारंभ 5 मई की रात को आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर हो जाएगा और चंद्र ग्रहण का परम ग्रास रात दस बजकर तिरपन मिनट पर होगा और उपछाया का अंतिम स्पर्श 1 बजे रहेगा। इस चंद्र ग्रहण की टोटल टाइमिंग लगभग 4 घंटा 15 मिनट की रहेगी। दोस्तों, ये ग्रहण भारत में दिखाई देगा। भारत के साथ साथ ये ग्रहण दक्षिणी पूर्वी यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर और हिंद महासागर के साथ साथ अंटार्कटिका में भी दिखाई देगा। चलिए अब बात करते हैं साल 2023 के दूसरे और अंतिम चंद्र ग्रहण के बारे में, जो कि 28 अक्टूबर 2023 दिन शनिवार को लगने जा रहा है। ये अश्विन माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को घटित होगा।
जो कि एक खंडग्रास यानी आंशिक चंद्र ग्रहण है। इसमें पृथ्वी चंद्रमा को आंशिक रूप से ढक लेगी। और बात करें इस चंद्र ग्रहण के समय की, तो इस ग्रहण का छाया में प्रथम प्रवेश 28 अक्टूबर की रात को ग्यारह बजकर तीस मिनट पर हो जाएगा और ग्रहण का प्रारंभ 28 अक्टूबर की मध्य रात्रि के उपरांत एक बजकर पाँच मिनट पे होगा और ग्रहण की समाप्ति 29 अक्टूबर की सुबह दो बजकर चौबीस मिनट पर हो जाएगी और उपछाया से अंतिम स्पर्श 29 अक्टूबर की रात को तीन बजकर अट्ठावन मिनट पर रहेगा। इस ग्रहण की कुल अवधि चार घंटा चौबीस मिनट की रहेगी और ये ग्रहण भारत में देखा जा सकेगा। भारत के साथ साथ ये चंद्र ग्रहण यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर के साथ अंटार्कटिका में भी दिखाई देगा। और बात करें इस चंद्र ग्रहण के सूतक काल के समय की, तो इस चंद्र ग्रहण के सूतक काल की शुरुआत 28 अक्टूबर की दोपहर को चार बजकर पाँच मिनट पर हो जाएगी और सूतक काल की समाप्ति 29 अक्टूबर की सुबह दो बजकर चौबीस मिनट पर होगी। आपको बता दें कि साल 2023 में दोनों सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं दे रहे हैं, लेकिन साल 2023 में लगने वाले दोनों चंद्र ग्रहण भारत में देखे जा सकेंगे, इसलिए इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल भारत में मान्य होगा और साथ ही भारत में सूतक व ग्रहण के सारे नियम भी मान्य होंगे। इस दौरान सभी को पूरी सावधानी बरतनी चाहिए, खासकर गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के समय खासकर विशेष सावधानी बरतने की सलाह दी जाती है। दोस्तों, ग्रहण के दौरान कोई भी शुभ काम नहीं करना चाहिए और ग्रहण के समय ज़्यादा से ज़्यादा भगवान का स्मरण, भजन, मंत्र आदि करना शुभ माना गया है। और सूतक काल से पहले अपने खाद्य पदार्थों में यानी खाने पीने की चीज़ों में तुलसी का पत्ता या दूर्वा घास डाल लें। आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण का सूतक काल ग्रहण शुरू होने के 9 घंटे पहले शुरू हो जाता है। दोस्तों, ग्रहण के समय खाना पीना भी वर्जित होता है और ना ही इस दौरान काटना, सिलना, बुनना चाहिए। इसके अलावा ग्रहण के समय मंदिर के कपाट भी बंद कर देने चाहिए। जो ग्रहण भारत में दिखाई देंगे उन ग्रहण के लगने से पहले मंदिर के कपाट बंद कर देने चाहिए और ग्रहण समाप्त होने के बाद गंगा जल डालकर स्नान अवश्य करना चाहिए और अपने पूजा स्थल को और घर को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध कर लें और स्नान करने के पश्चात यथाशक्ति के अनुसार दान दक्षिणा जरूर करें। ऐसा करने से शुभ फल की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।